A very good morning to everyone. आज हम लोग जिस एडिटोरियल के बारे में चर्चा करने वाले हैं वो एक बहुत ही सीरियस टॉपिक के ऊपर है। आपको पता होगा या फिर आजकल न्यूज़ चैनल के माध्यम से इस न्यूज़ के बारे में आप ज़रूर देख रहे होंगे और समझ रहे होंगे कि हमारे देश में एक बहुत ही दुर्दांत घटना घटी थी 2002 में, और उस घटना में एक औरत जिसका नाम है बिल्किस बानो, उसके साथ जब वो पाँच साल की प्रेग्नेंट थी तो उसके साथ रेप किया गया था ग्यारह लोगों के द्वारा, यानी इलेवन लोग जो हैं इसमें इन्वॉल्व थे। साथ ही उसकी एक तीन साल की बच्ची थी, उसे एक पत्थर पे पटक करके मार दिया गया था। एक ही बहुत ही दुखद घटना 2002 की है। उसके बाद ट्रायल चली और बिल्किस बानो जो इसमें पीड़ित हैं, उनका मानना था कि गुजरात में, यानी ये घटना गुजरात की है, कि गुजरात में उनको इंसाफ नहीं मिलेगा मिलेगा इसलिए इस केस को ट्रांसफ़र किया गया था महाराष्ट्र में, और फिर महाराष्ट्र से सुप्रीम कोर्ट अपने दायरे में केस को ले लिया था। उसके बाद जो इलेवन दोषी थे, ग्यारह जो कॉन्विक्ट्स थे, उनको क्या कर दिया गया, उनको आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई। लेकिन आज़ादी के अमृत महोत्सव के दौरान, यानी 15 अगस्त को, जब हमारा देश सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे मना रहा था, साथ ही भारत के प्रधानमंत्री मोदी महिला सुरक्षा के लेकर के बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, उसी समय इन ग्यारह दोषियों को गुजरात से एक कमेटी बना करके उनको क्षमादान करते हुए उन्हें छोड़ दिया गया। और इसी को लेकर के जो सरकार है उसकी मंशा पे सवाल उठाना लाजमी है कि आखिर कौन सी ऐसी मजबूरी आ गई, कौन सा ऐसा सुधार नज़र आ गया ग्यारह जो आरोपी थे उनके अंदर कि उन्हें ऐसे जघन्य अपराध के की सज़ा को माफ़ करने के नौबत आ गई। और इन सब बातों की चर्चा इस एडिटोरियल में हम लोग करने वाले हैं। रिव्यूइंग रिव्यूइंग रेमिशन, रेमिशन कहने का मतलब क्षमा हो गया, रिव्यू करने का मतलब पुनः उसमें विचार करना। यानी यहाँ इस एडिटोरियल के राइटर का कहना है कि जो रेमिशन, जो क्षमा मिली है, यानी क्षमादान मिला है, उसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। इस रिव्यूइंग रेमिशन यानी इसको फिर से पुनर्विचार करने की ज़रूरत है। On the need of norms to release convicts, इस एडिटोरियल में बात हो रही है उस नॉर्म्स की। नॉर्म्स का मतलब होता है मानदंड, यानी कह सकते हो नियम, कानून या मानदंड, जिसके माध्यम से कॉन्विक्ट्स को रिलीज किया जाता है। यानी एडिटोरियल के राइटर कहना चाह रहे हैं कि उस नियम कानून यानी जो नॉर्म्स है, जो मापदंड है, जिसके अंतर्गत किसी भी कन्विक्ट को क्षमा करते हुए रिलीज किया जाता है, उसमें फिर से एक बार रिव्यू करने की ज़रूरत है, उसको फिर से एक बार कंसीडर करने की ज़रूरत है। Supreme Court should lay down norms for release of convicts on remission. Supreme Court को चाहिए कि एक नया मापदंड तैयार करे जिसके माध्यम से हम लोग रिलीज़ करते हैं कॉन्विक्ट्स को। कॉन्विक्ट्स का मतलब जो आरोपी होता है, दोषी होता है, उसको जो हम लोग रिलीज़ करते हैं क्षमा के नाम पे, उसको लेकर के एक मानदंड तैयार करना चाहिए। किसके द्वारा? अ, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये होना चाहिए। Public spirited activists have done well to challenge in the Supreme Court the premature release of 11 convicts who were serving life term for the gang rape of a woman and a murder of at least 7 people during 2002 anti-Muslim program in Gujarat. Public spirited activists यानी एक आदमी पब्लिक जो है, पब्लिक से स्पिरिटेड एक्टिविस्ट का मतलब ये हुआ कि एक कार्यकर्ता कह लो कि जो कि <clears throat> पब्लिक से निकल करके आता है, जो एक जोशीला होता है, इंथुजियास्टिक होता है, उसने बहुत अच्छा किया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के प्री मैच्योर रिलीज वाला जो <clears throat> फैसला था, जिसमें 11 लोगों को, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 11 आरोपी को छोड़ दिया गया जो कि चार्जशीटेड थे कह लो या फिर कह लो कि जो कि कॉन्विक्टेड थे गैंग रेप के लिए एक औरत के साथ, साथ ही उनके ऊपर 7 पीपल जो है उनको मर्डर करने का आरोप भी है। 2002 में जो एंटी मुस्लिम चल रहा था प्रोग्राम इन गुजरात, यानी 2002 में आपने सुना होगा कि गुजरात में दंगा हुआ था, उस समय एंटी मुस्लिम मतलब मुस्लिम के खिलाफ जो मुहिम चल रहा था, उस दरमियान एक महिला के साथ गैंगरेप हुआ था, मुस्लिम महिला के साथ, साथ ही 7 लोगों की मृत्यु हुई थी, इसमें मर्डर हुई थी। और इसको लेकर के जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला, प्री मैच्योर रिलीज का जो फैसला था, उसको चैलेंज किया गया है एक्टिविस्ट लोगों के द्वारा, यानी जो कार्यकर्ता हैं उनके द्वारा। बिल्किस बानो नाम है उनका जिनके साथ ये हुआ था। Bilkis Bano the survivor has not moved the court so far, लेकिन बिल्किस बानो जो हैं, जो कि सर्वाइवर हैं इसमें, वो कोर्ट की ओर नहीं गई। But it is clear that the controversial order of the Gujarat government granting remission to the convicts should be subject to judicial review. हल्का, हालाँकि बिल्किस बानो नहीं गई हैं कोर्ट के शरण में, लेकिन ये जो ज़रूरी है कि जो ग-, गुजरात की सरकार के द्वारा रेमिशन ग्रांट किया गया है, यानी क्षमा ग्रांट किया गया है कॉन्विक्ट्स को, इसके ऊपर एक जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए। It is subject to judicial review.
आगे देखते हैं। That those found guilty of multiple murders including that of a 3-year-old child, वैसे लोग जिनके ऊपर आरोप है कई मर्डर्स के, साथ ही इसमें एक छोटी सी बच्ची, 3 साल की बच्ची की भी मौत, ए, मर्डर करने का आरोप है, गैंग रेप करने का आरोप है, were found suitable candidates for premature release is unacceptable. वैसा व्यक्ति जिसके पास, जिसके ऊपर कई मर्डर्स के आरोप हैं, साथ ही 3 साल के बच्ची का मर्डर का आरोप है, गैंग रेप का आरोप है, तो वहाँ की जो सरकार है उसको कैसे नज़र आ गई कि ये बेचारा इंसान आदमी है और इसके ऊपर क्षमा कर देना चाहिए। ऐसी सोच जो प्रीमैच्योर रिलीज़ की जो सोच है कैंडिडेट्स की, ये अनएक्सेप्टेबल है, यानी ये एक्सेप्ट करने लायक है ही नहीं। Even otherwise there are specific legal grounds to question that the government's decision. इसमें कई ऐसे पहलू हैं, ग्राउंड्स हैं जो कि सवाल खड़ा करता है और सवाल पूछने के लिए मजबूर करता है सरकार के डिसीजन के ऊपर। The remission was based on a direction from a two जज bench of the Supreme Court. ये जो क्षमा किया गया है वो आधारित था जो डायरेक्शन दिया गया था दो ठो जज के बेंच के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के, on a petition by one of the convicts. Convicts मतलब जो आरोपी था उसमें से किसी एक के द्वारा पिटीशन दायर किया गया था सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये मार्गदर्शन दिया गया था राज्य सरकार को रेमिशन के मामले में। The request to be the question to be decided was whether the Gujarat government और Maharashtra government was appropriate government for considering their plea for remission. अब एक सवाल ये है कि ये जो गु-, अब ये जो मौका दिया गया रेमिशन का, क्षमा करने का, वो इसका अधिकार गुजरात गवर्नमेंट को दिया गया या महाराष्ट्र गवर्नमेंट को दिया गया। The court ruled that the state government of Gujarat where the crime occurred should consider the matter. तब ये जब सवाल खड़ा हुआ कि गुजरात की सरकार या महाराष्ट्र की सरकार इस मैटर में क्षमादान को देखेगी, तो कोर्ट के द्वारा कहा गया है कि गुजरात की सरकार के द्वारा इस मैटर में देखा जाएगा। वेयर द क्राइम अकर्ड, जहाँ पे ये घटना घटी है, शुड कंसीडर द मैटर, इस मैटर को कंसीडर करना चाहिए, एंड नॉट महाराष्ट्र, महाराष्ट्र को नहीं। महाराष्ट्र कहाँ क्यों चर्चा में यहाँ पे आ रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र में केस को ट्रांसफ़र कर दिया गया था बिल्किस बानो के द्वारा, ये कहते हुए कि यहाँ पे उनको न्याय की आस नहीं है कि गुजरात में उनको न्याय मिलेगी, इसलिए मैं हमारे मामले को महाराष्ट्र ले जाइए।
The state to which the trial was transferred by the Supreme Court to ensure an impartial trial. Maharashtra उस जगह का नाम यहाँ पे है जहाँ पे केस को ट्रांसफ़र किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ताकि यहाँ पे इम्पार्शियल, इम्पार्शियल का मतलब होता है ना किसी का पक्ष लेना, यानी एक कह सकते हो कि एक साफ सुथरे तरीके से ट्रायल हो सके, निष्पक्ष तरीके से ट्रायल हो सके, यानी इम्पार्शियल का मतलब होता है निष्पक्ष। While passing this order, this order को पास करते वक्त the bench also said the remission should be considered under a policy framed in July 1992. जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑर्डर पास किया गया था तो बेंच ने कहा था कि जो रेमिशन की जो पॉलिसी है जुलाई 1992 की, उसका पालन होना चाहिए, as that was prevailing policy on the date of their 2008 conviction. यानी उस ये जो है पॉलिसी जो है वो प्रिवेल कर रहा था, यानी अभी भी जो रिलेटेड था 2008 में जो इनका कॉन्विक्शन हुआ था उसको, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि 2002 की घटना है, उनके ऊपर जो आरोप सिद्ध हुआ यानी सज़ा कब मिली उनको 2008 में, यानी इतना दिन ट्रायल के बाद, यानी करीब छः सालों के बाद इन लोगों को सज़ा मिली और अब जो है 2022 में उन्हें छोड़ दिया गया। This means that the bar on granting remission to those convicted for murder and rape found in the current policy. अब कह रहा है कि जो बार है, बार का मतलब होता है रुकावट, बाधा, तो जो बाधा है जिसके तहत रेमिशन यानी क्षमादान दिया गया है, found murder and rape found in the current policy will not apply to these convicts. यानी ये जो क्षमादान वाली जो पॉलिसी है, इन जितने भी कन्विक्ट्स हैं उनके ऊपर ये अप्लाई नहीं होता है। There are at least two grounds on which the remission order appears illegal. दो ऐसे ग्राउंड्स हैं, आधार हैं, जिससे ये लगता है कि जो क्षमादान दिया गया है ये कैसा प्रतीत होता है, ये इलीगल प्रतीत होता है। फर्स्ट यानी पहला, the state government made a decision on its own without consulting with the centre. पहली बात तो ये कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने खुद अपना डिसीजन ले लिया उनको छोड़ने का, बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के परामर्श किए हुए। Under section 435 of the code of criminal procedure such consultation with the state is mandatory in cases probed by the CBI. और ऐसे केसेस में जहाँ पे सीबीआई के द्वारा इसमें जांच की जाती है तो सेंट-, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ इसके ऊपर सलाह मशविरा या कंसल्टेशन जरूरी होता है। फर्दर दूसरी बात, the composition of the committee that recommended remission for the convicts consisted of two BJP legislators. और दूसरी बात ये कि जो कमेटी बना करके इसमें जांच की जा रही थी इस मामले में, जिसने, जिसके रिपोर्ट के आधार पर इन लोगों को छोड़ दिया गया, उस कमेटी में दो ऐसे लीडर्स थे जो बीजेपी के थे, यानी उस कमेटी में बीजेपी के लीडर्स शामिल थे। Ideally a remission panel should comprise, अगर एक सही मायने में जो रेमिशन पैनल होता है यानी क्षमादान करने वाली जो पैनल होता है, उसमें एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर्स होता है जो कि चार्ज में होता है होम या लॉ अफेयर्स के, एक डिस्ट्रिक्ट जज होना चाहिए, एक प्रिजन सुपरिटेंडेंट होना चाहिए, जेल के जो सुपरिटेंडेंट होते हैं वो होना चाहिए, and officers who deal with probation and rehabilitation, यानी वैसा ऑफिसर जो कि पुनर्वास के लिए काम करते हैं ऑफेंडर्स के, जो अपराधी के पुनर्वास या फिर से उसको एक सही दिशा दिखाने का जो काम करने के लिए जाने जाते हैं ऑफिसर्स, उनका एक उसमें जगह बनता है। यानी पैनल में कौन-कौन होना चाहिए, तो गवर्नमेंट एक ऑफिसर होना चाहिए, एक डिस्ट्रिक्ट जज होना चाहिए, एक प्रिजन सुपरिटेंडेंट होना चाहिए, और जो अपराधियों को रिहेबिलिटेट करने का काम करते हैं उस ऑफिसर का जगह बनता है। The presence of political members certainly vitiates its decision, यानी जो प्रेजेंस है यानी उपस्थिति है पॉलिटिकल मेंबर्स की, जो राजनीतिक कोई व्यक्ति इसमें अगर है तो डिसीजन को प्रभावित करता है, बुरा करता है, गंदा कर देता है। फर्दर आगे, it appears that the objection of the district जज concerned was disregarded, और ये भी यहाँ पे प्रतीत होता है कि जो डिस्ट्रिक्ट जज के द्वारा जो भी डिसीजन दिया गया या ऑब्जेक्शन किया गया, विरोध किया गया, उसको भी दरकिनार कर दिया गया, उस पर को, उसको कोई वैल्यू नहीं दिया गया। Casting a shadow on the legitimacy of the remission, और ये जो घटना है वो एक कह लो कि ये जो वैधता है रेमिशन का, क्षमा करने की जो वैध तरीका है, उसके ऊपर एक क्या कर रहा है, शैडो कास्ट कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि उस पर एक कह सकते हो कि एक शंका पैदा कर रहा है। It will be appropriate if the Supreme Court constitutes a bench of sufficient size to reconsider judgment. कह रहा है कि इसको अप्रिसिएट किया जाएगा, जब सुप्रीम कोर्ट इस मामले को लेकर के फिर से एक बार जजमेंट के लिए एक बेंच गठित करेगी। Allow the remission policy obtaining on the date of conviction instead of the policy currently in force. कह रहा है कि इस मामले को 2008 के मामले से जोड़ करके देखा जाएगा, क्योंकि ये जो 2008 का मामले में जो रिमिशन पॉलिसी थी वो अप्लाई होगा, न कि अभी की जो रिमिशन पॉलिसी है वो उसको अप्लाई करने की ज़रूरत है। Instead of the policy currently in force हो गया। As well as decide the question of whether the appropriate government should be the one in the state where the crime took place और the state to which the trial was transfer on judicial orders. कह रहा है कि अब किसके लिए ये सही होगा, इस मामले में राज्य की सरकार जहाँ पे घटना घटी वहाँ पे इसको देखना होगा, या फिर जहाँ पे ट्रायल को ट्रांसफ़र कर दिया गया था यानी महाराष्ट्र की सरकार इस मामले को देखेगी, इसको भी क्लियर करना होगा। It can also spell out the contours of the rational remission policy, और इसको जो अभी दायरा है रैशनल एक तार्किक रेमिशन पॉलिसी की, उसके बारे में भी बताना चाहिए कि रेमिशन की पॉलिसी है क्या। One that will be informed by humanitarian considerations as well as the scope for reform of the offenders and their sense of remorse. अब देखिए यहाँ पे एक ऐसी नया जो रिमिशन पॉलिसी है उसका क्या ढांचा है जिसके माध्यम से एक आदमी को इन्फॉर्म किया जाए कौन सा ऐसा ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड है, यानी जो मानव का जो एक होता है ना कि एक ह्यूमन सेंस जागता है जिसके अंतर्गत उसको क्षमा कर दिया जाता है, तो कौन सा ऐसा ग्राउंड है जिसको कंसीडर करते हुए रिफॉर्म की ज़रूरत है या फिर ऑफेंडर्स को छोड़ दिया जाता है, उनको कैसी ग्लानि महसूस होती है, इन सब बातों को लेकर के एक नए तरीके से सुप्रीम कोर्ट को लोगों को बताना चाहिए, स्पेल आउट करना चाहिए, मतलब उस डिटेल में उसको समझाना चाहिए कि आखिर नया जो पॉलिसी है वो है क्या। तो आज के एडिटोरियल में हम लोगों ने इस घटना के बारे में पढ़ा। मिलते हैं अगले एडिटोरियल में। Till then good bye and take care.